Hello friends, welcome to Angular 9। ये हमारा 43 tutorial है एंगुलर का, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट में डाटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आ जाता हूँ कॉकपिट कंपोनेंट डॉट टी एस फाइल में, और जो हमारा ऐड ब्लूप्रिंट था और जो हमारा ऐड सर्वर था उन दोनों को मैंने कमेंट कर दिया है ताकि इसकी वजह से कोई एरर ना आए हमारा। अब देखिए उसके बाद मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले server element component dot H T M L file में आता हूँ और यहाँ पर मैं ये देखता हूँ कि जो एलिमेंट डॉट नेम एक्सेस हो रहा है, एलिमेंट का टाइप एक्सेस हो रहा है और आपका क्या एक्सेस हो रहा है, एलिमेंट का कंटेंट। तो यहाँ पर मैं एक प्रॉपर्टी बनाऊंगा जिसका नेम होगा एलिमेंट और मैं इसका टाइप भी बता दूंगा। और इसका टाइप बताने के लिए मैं क्या करूँगा, कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करूँगा। और यहाँ पर देखिए कर्ली ब्रेसेस यूज़ किया है तो इसका मतलब क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। और यहाँ पर देखिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट नोट करने वाली ये है कि ये वैल्यू नहीं है, ये क्या है, एक टाइप स्क्रिप्ट का सिंटैक्स है जो कि इसका टाइप डिफाइन करता है कि किस टाइप का ये होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो एलिमेंट है उसमें से क्या क्या चीज़ एक्सेस हो रही है, नेम, टाइप और कंटेंट। तो हम लोग ये बता देंगे कि नेम किस टाइप का है, कंटेंट किस टाइप का है और टाइप किस टाइप का है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, लिखता हूँ यहाँ पर टाइप, और इसका टाइप क्या है, स्ट्रिंग है। उसी तरह से दूसरा है हमारा नेम, नेम का टाइप क्या है, स्ट्रिंग है। और तीसरा है हमारा कंटेंट जो कि क्या है, ये भी स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग टाइप का है। तो यहाँ पर हमने इसके टाइप को डिफाइन कर दिया है। अब देखिए मैं इस एलिमेंट को इसके बाहर एक्सेस करना चाहता हूँ। किस में एक्सेस करना है मुझे, app component dot H T M L में। यहाँ पर क्यों एक्सेस करना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हम ऐप सर्वर एलिमेंट को यूज़ कर रहे हैं और सर्वर एलिमेंट में हम यहाँ पर इसको यूज़ करेंगे अभी जब हम कोड लिखेंगे। उससे पहले मैं आऊँगा app component dot T S file में। यहाँ पर हम देखेंगे जो सर्वर एलिमेंट है हमारा, जो कि एरे स्टोर कर रहा है हमारे सर्वर्स के, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सिंपल सा एक आपका एक सर्वर का ऑब्जेक्ट देंगे। मैं लगाता हूँ कर्ली ब्रेसेस। यहाँ भी कर्ली ब्रेसेस यूज़ कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो कर्ली ब्रेसेस हो रहा है वो पहले वाले कर्ली ब्रेसेस से कैसे डिफरेंट है, वो इसलिए डिफरेंट है क्योंकि हम इसको इक्वल टू के बाद यूज़ कर रहे हैं। इक्वल टू के बाद यूज़ करने का मतलब ये है कि आप इसमें ऑब्जेक्ट पास कर रहे हैं जावा स्क्रिप्ट का, जिसमें आप की वैल्यू के पेयर देंगे, वैल्यू बताएंगे आप। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं देता हूँ टाइप, जो किस टाइप का होगा, जिसमें क्या होगा, सर्वर। तो देखिए की दी है और दूसरा वैल्यू हमने दी है। और इससे पहले वाले जो हम इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में यूज़ कर रहे थे, जहाँ पर हमने इक्वल टू का साइन यूज़ नहीं किया था, वहाँ पर हम क्या कर रहे थे, सिर्फ उसका टाइप डिफाइन कर रहे थे कि इस टाइप का है। और यहाँ पर नेम, नेम में हम एक वैल्यू डालेंगे, कौन सी, टेस्ट। यहाँ पर कोलन लगेगा, सॉरी की वैल्यू पहले में हमेशा कोलन लगता है। यहाँ पर लिखेंगे टेस्ट, सर्वर, और फिर हम लगाएंगे कॉमा और फिर कंटेंट, कंटेंट में क्या होगा आपका जस्ट आ टेस्ट। अब हम क्या करेंगे, इस सर्वर एलिमेंट को तो हम कहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, ऐप कंपोनेंट एच टी एम एल में। लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो सर्वर एलिमेंट होगा हमारा उसको हम यहाँ पर यूज़ करेंगे इस फाइल में, इस एच टी एम एल फाइल में। तो यहाँ पर किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जैसे हमने डिसेबल यूज़ किया था अगर आपको याद हो पहले ट्यूटोरियल में, वैसे इस तरह इसको भी यूज़ करेंगे। तो स्क्वायर ब्रेसेस का यूज़ करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा एलिमेंट, और एलिमेंट को लिखने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सर्वर एलिमेंट जो ये है हमारा लेट के बाद सर्वर एलिमेंट, इसको हम यहाँ पर दे देंगे और यहाँ पर इसे सेव कर लेते हैं। लेकिन अगर मैं इसे रन करूँगा तो मेरा सबसे पहले बात तो एरर दे देगा। क्यों? क्योंकि जो ये एलिमेंट है वो, वो किसकी प्रॉपर्टी है, सर्वर कंपोनेंट की। और सर्वर कंपोनेंट की प्रॉपर्टी जो होती है उसी कंपोनेंट के अंदर बाइंड होती है, उसके बाहर आप उसे एक्सेस नहीं कर सकते। <clears throat> ये ठीक भी है क्योंकि यहाँ पर हम इसे बाइंड करके रखते ताकि हम इसे एक ही कंपोनेंट के अंदर यूज़ कर सकें। और दूसरे कंपोनेंट में यूज़ करने के लिए हमें किसका यूज़ करना पड़ेगा, डेकोरेटर का। और डेकोरेटर सिर्फ एक क्लास में नहीं, क्लास के बाहर भी एक्सेस किया जा सकता है, यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, सिंपल एक डेकोरेटर का यूज़ करने वाले हैं और ये हमारा फंक्शन की तरह काम करेगा। तो इस तरह से इसको लिखेंगे। अब इसे हमें इंपोर्ट करना है तो एंगुलर कोड से इंपोर्ट करते हैं इसे। तो यहाँ पर से हम लिख देंगे इनपुट और इसे सेव कर लेंगे। तो यहाँ पर एरर हट जाएगा। अब इस एलिमेंट को हम दूसरे कंपोनेंट में यूज़ कर पाएंगे ईजिली। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैंने इसे रन किया तो हमारा यहाँ पर टेस्ट सर्वर जस्ट अ टेस्ट हमारा रन होके आ गया है। तो यहाँ पर हमने ये सीखा कि कैसे आप एक कंपोनेंट के प्रॉपर्टी को दूसरे कंपोनेंट में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, जो एलिमेंट हमारा प्रॉपर्टी है सर्वर एलिमेंट कंपोनेंट का, उसको हम ऐप कंपोनेंट में यूज़ कर रहे हैं। उसके लिए हमने क्या किया, डेकोरेटर का यूज़ किया। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, डेकोरेटर सिर्फ क्लास के अंदर ही बाइंड नहीं होता, वो क्लास के बाहर भी एक्सेस किया जा सकता है। तो यहाँ पर हमने at the rate input decorator का यूज़ किया है। Thank you for watching this video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लेलिस्ट को जरूर देखें फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर आपको मिलते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह के फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे video. Good bye, take care.